तहजीब हाफिज़ साहब ने बड़ी कमाल की बात लिखी है कि तेरी बाहों के झूले से उकता गए हैं हम, अब इस झूले में हमें चक्कर आ रहे हैं। नमस्कार, जय हिंद मित्रों। सामाजिक अध्ययन की जो अपनी टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज चल रही है, उनतीस नंबर की टेस्ट सीरीज है। मुगल काल को हम कवर कर रहे हैं। बढ़ते हैं आगे। आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से हैं, और अपना दूसरा चैनल है आदि की आवाज़ नाम से, जिसके अंदर हमारे शहर के आसपास के जितने भी क्षेत्र हैं प्रसिद्ध, वो आपको घुमा रहे हैं व्लॉग के माध्यम से। तो कल सुबह शाकंभरी माता के मंदिर का वीडियो आएगा, ज़रूर देखिएगा आदि की आवाज़ पर। कल की सीरीज में सवाल पूछा था हमने, अबुल फजल ने आईने अकबरी में मनसबदारी की कितनी श्रेणियां बताई है? तो सही उत्तर है छियासठ। एक या दो ने सही उत्तर दिया था, छियासठ श्रेणियां बताई है। पहला सवाल है आज का, अकबर का काल या अकबर के काल का सरकारी गजेटियर था अकबरनामा, दाबिस्तान ए मजाहिब, दीन ए इलाही या कोई नहीं? सही उत्तर हो जाएगा ए, अकबरनामा अकबर के काल का सरकारी गजेटियर था। अगला सवाल, किस मुगल शासनकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है? यह आर टेट 2011 में आया हुआ है। जहांगीर काल, अकबर काल, बाबर काल या फिर औरंगजेब काल? सही उत्तर होगा ब, अकबर के काल को मुगल शासन काल में हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल माना जाता है। अकबर ने जजिया कर समाप्त किया। आसान सवाल, कई बार पूछा गया। पंद्रह सौ पैंसठ में, पंद्रह सौ छियासठ, पंद्रह सौ अड़सठ या फिर पंद्रह सौ चौंसठ। तो कब समाप्त किया था अकबर ने जजिया कर को? द उत्तर होगा पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। अगला सवाल अपना, अकबर ने महजरनामा जारी किया पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में, पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में, पंद्रह सौ उन्यासी ईस्वी में या फिर पंद्रह सौ पिचानवे ईस्वी में। कब किया था? उत्तर होगा स, फिफ्टीन सेवेंटी नाइन में। महजरनामा का जो प्रारूप था अबुल फजल के पिता शेख मुबारक ने तैयार किया था। इसके तहत अकबर ने खुद को धार्मिक मामलों का सर्वोच्च कहा था तथा सुल्तान ए आदिल की उपाधि ली थी। ये इसके डिस्क्रिप्शन है, तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा। आगे देखते हैं, अकबर ने किसको जगत गुरु की उपाधि दी थी? हरिविजय को, जिन चंद्र को, बीरबल को या किसी को नहीं?
तो बताइए साहब, अकबर ने किसको जगत गुरु की उपाधि दी थी? उत्तर हो जाएगा ए, हरि विजय को जगत गुरु की उपाधि दी थी और जिनचंद्र को युग प्रधान की उपाधि दी थी। अगला सवाल देखिए, और साथियों वीडियो को लाइक कर दीजिए आप नहीं किया तो, और शेयर भी किया करें मित्रों को ताकि उनकी भी मदद हो सके। अकबर ने इलाही संवत की शुरुआत की थी पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी में, पंद्रह सौ तिरासी, पंद्रह सौ पिचासी या फिर पंद्रह सौ छियासी। सही उत्तर ब, पंद्रह सौ तिरासी में। अगला सवाल, अकाल के दौरान पीड़ितों को सहायता पहुंचाने वाला प्रथम मुगल शासक था? बाबर, जहांगीर, शाहजहां, अकबर। सही उत्तर द, अकबर। अगला सवाल देखिए, कौन सा शासक धार्मिक दृष्टि से उदार व प्रजापालक होने के कारण राष्ट्रीय शासक कहलाता है? अकबर, बाबर, जहांगीर, शाहजहां। उत्तर हो जाएगा ए, अकबर। पूर्णतया तो प्रजापालक नहीं था, उदार नहीं था, कई ऐसी गलतियां भी सामने आती है, लेकिन इन विकल्पों की बात आए, इन विकल्पों में से अगर चुनने की बात आए तो यहाँ पर अकबर है जो उत्तर होगा अपना। आगे देखिए, अकबर के दरबार में आने वाला प्रथम अंग्रेज व्यापारी था? Father Stevenson, Shelf Finch, Williamson, Robert Hooke. यहाँ पर प्रथम अंग्रेज के नहीं, अकबर के दरबार में प्रथम कौन आया था उसकी बात है, तो उत्तर होगा शल्फ फिंच। क्या होगा? शल्फ फिंच। जबकि पादरी के रूप में जो आने वाला था वो था प्रथम अंग्रेज फादर स्टीवेंसन। ठीक है, अगला देखिए, अकबर द्वारा पंद्रह सौ बयासी में चलाया गया धर्म दीन ए इलाही में किस दिन शिक्षा दीक्षा दी जाती थी? सोमवार, मंगलवार, बुधवार या फिर रविवार। उत्तर हो जाएगा रविवार को। और सबसे पहले इस धर्म का उल्लेख दाबिस्तान ए मजाहिब ग्रंथ में मिलता है। अगला देखिए, जहांगीर को ईसाई धर्म की शिक्षा दी थी। जहांगीर को ईसाई धर्म की शिक्षा किसने दी? फादर स्टीवेंसन ने, father Xavier, father Williams, father Robert.
बताइए साहब क्या उत्तर हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा ब, फादर जेवियर ने जहांगीर को ईसाई धर्म की शिक्षा दी थी। अगला सवाल है, भारत में तंबाकू की खेती शुरू हुई बाबर के समय में, अकबर के समय, जहांगीर के समय या फिर शाहजहां के समय? क्या उत्तर हो जाएगा? स, जहांगीर के समय में भारत में तंबाकू की खेती शुरू हुई थी। अगला देखिए, जहांगीर ने किसे सुल्तान निसा की उपाधि दी? हरकुबाई, मेहरू निसा, मानबाई, कोई नहीं। उत्तर हो जाएगा स, मानबाई। और मानबाई जहांगीर की पत्नी थी। अगला देखिए, ताज बीबी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? भानुमति, मानबाई, हरकुबाई, मेहरुनिसा। उत्तर हो जाएगा ए। कौन प्रसिद्ध है ताज बीबी के नाम से? भानुमति। अगला देख लीजिए, मिर्जा गयास बेग थे नूरजहां के पिता, जहांगीर का साला, नूरजहां का भाई, कोई नहीं। तो कौन थे मिर्जा गयास बेग? उत्तर हो जाएगा ए, नूरजहां के पिता थे। और जहांगीर ने इनको एतमादुद्दौला की उपाधि दी थी। अगला देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से भारत आने वाला प्रथम राजदूत था। पहले हमने अकबर के काल में कौन सा अंग्रेज प्रथम आया था वो बात की, पादरी कौन था उसकी बात की। अब हम यहाँ पर बात करें ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से भारत आने वाले प्रथम राजदूत कौन थे? Hawkins, father Xavier, sir Thomas Roe, कोई नहीं। तो ये सवाल कई बार आया हुआ है, उत्तर हो जाएगा स, सर थॉमस रो। अगला देखिए, अली कुली बेग इस्तगालू कौन थे? मेहरुनिसा के पहले पति, मानबाई के पति, हरकुबाई के रक्षक या कोई नहीं? तो बताइए साहब, अली कुली बेग इस्तगालू, नाम ही बड़े कमाल के थे इनके। उत्तर हो जाएगा ए, मेहरुनिसा के पहले पति थे अली कुली बेग इस्तगालू। और मेहरुनिसा की दूसरी शादी जहांगीर से हुई थी। आगे देखिए, जहांगीर द्वारा रचित तुजुके जहांगीरी ग्रंथ को पूरा किसने किया? मानबाई ने, नूर महल ने, मोतमिद खान ने, बेग इस्तगालू ने।
उत्तर हो जाएगा स, मोतमिद खां साहब ने पूरा किया था। अगला है, मुगल काल का कौन सा सर्वाधिक न्यायप्रिय शासक कहलाता है? कौन सा शासक है जो मुगल काल का सर्वाधिक न्यायप्रिय कहलाता है? अकबर, जहांगीर, बाबर, शाहजहां। उत्तर हो जाएगा ब। आगे देखिए, आज की सीरीज का आखिरी सवाल, खुसरो को अंधा करवाना, गुरु अर्जुन देव जी को फांसी की सज़ा देना किस शासक के कृत्य थे? खुसरो को अंधा करवा दिया, गुरु अर्जुन देव जी को फांसी का आदेश दे दिया, ये किस शासक के काम थे? अकबर के, बाबर के, शाहजहाँ के या फिर जहांगीर के? उत्तर कमेंट करके बताइएगा। नहीं आता तो पुस्तक में देखकर बताइएगा, फिर भी नहीं आता है तो कल की सीरीज में मैं आपको बता दूंगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, शेयर भी कर देना। पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लेना। और दूसरा जो मेरा चैनल है आदि की आवाज़, उस पर मैं व्लॉग वगैरह डालता हूँ। कल माँ शाकंभरी देवी का जो मंदिर है उसका वीडियो आपको मिलेगा, तो उस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं।